आ, दोस्तों स्वागत है आपका मेरे YouTube channel English Babu पर और आज मैं फिर हाजिर हूँ आपके साथ एक नई स्टोरी लेकर। और दोस्तों आज की जो स्टोरी है बहुत Short story है और ये एक मॉरल स्टोरी है। कहानी बहुत मज़ेदार है, सुनकर आपको बहुत मज़ा आएगा। उसके अलावा इस स्टोरी में आपको कुछ नए English के वर्ड मीनिंग सीखने को मिलेंगे, उनकी करेक्ट प्रोनाउंसिएशन के बारे में पता चलेगा और जो इसका grammar का पार्ट है उसे हमेशा की तरह बिल्कुल ही डिटेल में कवर करेंगे, तो एक एक स्ट्रक्चर को आप बहुत आसानी से सीख पाएंगे। तो चलिए दोस्तों आज की इस कहानी को हम शुरू करते हैं और सबसे पहले कहानी का टाइटल देखते हैं। कहानी का टाइटल है the magical pot. क्या मतलब हुआ दोस्तों? ये जो वर्ड है मैजिकल, ये एक एडजेक्टिव है जिसका मतलब होता है जादुई। मैजिक का मतलब होता है जादू, जो एक नाउन है, लेकिन जब इसको मैजिकल, ये जो वर्ड है ये एडजेक्टिव है, सॉरी ये एडजेक्टिव है जिसका मतलब होता है जादुई, और पॉट का मतलब कोई बड़ा बर्तन या कह सकते हैं मटका। तो इस लाइन का क्या मतलब हुआ? The magical pot मतलब कि जादुई मटका। तो दोस्तों ये आज की इस कहानी का ये आज की इस कहानी का टाइटल है, शीर्षक है, और अब मैं इसे पढ़ना शुरू करता हूँ। आपसे रिक्वेस्ट है आप इसे बिल्कुल ध्यान से सुनें। यदि आपको कोई नया वर्ड या फिर grammar का नया स्ट्रक्चर देखने को मिले तो आप उसे नोट भी ज़रूर करें। तो चलिए इसको शुरू करते हैं। One day a man and his wife were digging the land to sow seeds. क्या मतलब हुआ दोस्तों? ये जो हमारा वाक्य है, इस वाक्य में वॉज वर के बाद वर्ब की फोर्थ फॉर्म का प्रयोग किया गया है। तो जब ऐसा कोई भी वाक्य जिसके अंदर वॉज वर के बाद वर्ब की फोर्थ फॉर्म का प्रयोग किया जाता है तो इस तरह का जो वाक्य है वो पास्ट कॉन्टिन्यूअस का वाक्य कहलाता है। पास्ट कॉन्टिन्यूअस का मतलब होता है कि पास्ट में, मतलब कि भूतकाल में जब कोई हम कोई ऐसा वाक्य बनाते हैं जहाँ पर कोई क्रिया चल रही हो, जैसे वह जा रहा था, वह खेल रहा था, इस तरह के वाक्य, और जो उस वाक्य की टेल पर रहा था, रही थी, रहे थे जैसे शब्द आते हों, तो इस तरह का जो वाक्य है वो पास्ट कॉन्टिन्यूअस का वाक्य कहलाता है, जहाँ पर वॉज वर का प्रयोग किया जाता है हेल्पिंग वर्ब के रूप में और साथ में वर्ब की फोर्थ फॉर्म लगाई जाती है। यदि हमारा सब्जेक्ट प्लूरल होगा तो वहाँ पर वर का प्रयोग किया जाएगा। चलिए इसका मतलब देखते हैं, क्या मतलब हुआ इस लाइन का। वन डे, एक दिन, a man and his wife मतलब एक आदमी और उसकी पत्नी, ये प्लूरल है इसलिए यहाँ पर वर का प्रयोग किया गया है क्योंकि यहाँ पर दो लोग हैं। एंड his wife मतलब उसकी पत्नी, वर डिगिंग खोद रहे थे, the land ज़मीन को, टू सो सीड्स, सो का मतलब है बोना और सीड्स मतलब बीज, टू सो सीड्स मतलब बीजों को बोने के लिए। तो इस पूरी लाइन का क्या मतलब हुआ, क्या इसकी Translation हुई? One day a man and his wife were digging the land to sow seeds, मतलब एक दिन एक आदमी और उसकी पत्नी ज़मीन को खोद रहे थे टू सो सीड्स, बीजों को बोने के लिए। चलिए आगे देखिए।
एज दे डग डीप, और दोस्तों ये डिग की सेकंड फॉर्म है, डिग का मतलब होता है खोदना, और ये जो वर्ड था डिगिंग ये इसकी फोर्थ फॉर्म है, डिग मतलब खोदना, और ये सेकंड फॉर्म है dug. As they dug deep, deep मतलब गहरा, एज दे डग डीप मतलब जब उन्होंने गहरा खोदा, देयर शोवल हिट समथिंग। क्या मतलब हुआ दोस्तों? शोवल का मतलब होता है कुदाल या फिर फावड़ा, और देयर मतलब उनका। जब कोई भी चीज़ जो एक से अधिक लोगों से जुड़ी हुई होती है तो वहाँ पर पॉजिटिव केस में देयर का प्रयोग किया जाता है। तो उस लाइन का क्या मतलब हुआ? देयर शावल हिट समथिंग मतलब जो उनका फावड़ा था, जो उनकी कुदाल थी, फावड़ा था, वो किसी चीज़ से टकराए। हिट मतलब टकराना, वो किसी चीज़ से टकराए। They discovered a very large copper pot under the ground. क्या मतलब हुआ दोस्तों? डिस्कवर का मतलब होता है किसी चीज़ का पता लगना, और ये वर्ब की सेकंड फॉर्म है, और ये जो दे है ये एक प्लूरल नाउन है। दे का मतलब होता है वे या फिर वे लोग। जब वाक्य के जब सब्जेक्ट के सब्जेक्ट में एक से अधिक व्यक्ति शामिल होते हैं तो वहाँ पर दे का प्रयोग किया जाता है, और इसका मतलब होता है वे या फिर वे लोग, और ये एक प्लूरल नाउन है, एक से अधिक लोगों के लिए इसका प्रयोग किया जाता है। तो इस लाइन का क्या अर्थ हुआ? They discovered a very large copper pot under the ground, मतलब उन्हें उन्होंने पता लगाया, मतलब उन्हें डिस्कवर की, उन्होंने पता लगाया कि चीज़ का, a very large copper pot, मतलब एक बहुत बड़ी कॉपर पॉट मतलब तांबे के पॉट को, मटके को, अंडर द ग्राउंड, ज़मीन के नीचे। तो इस पूरी लाइन का क्या मतलब हुआ? They discovered a very large copper pot under the ground, मतलब उन्होंने एक बहुत बड़ी तांबे के तांबे के मटके का कह सकते हैं घड़े का ज़मीन के नीचे उन्होंने पता लगा लिया, पता लगाया। दे डग इट आउट. दोस्तों ये जो वर्ड है ये डिग आउट की सेकंड फॉर्म है। डिग आउट का मतलब होता है किसी चीज़ को खोद कर बाहर निकालना, और ये इसकी सेकंड फॉर्म है। और ये जो हमारा वाक्य है ये पास्ट इंडेफिनिट का अफर्मेटिव वाक्य है। जब हम पास्ट इंडेफिनिट में कोई भी अफर्मेटिव वाक्य बनाते हैं तो वहाँ वर्ब की सेकंड फॉर्म का प्रयोग किया जाता है। क्या मतलब हुआ इस लाइन का? दे डग इट आउट, उन्होंने उसे खोद कर बाहर निकाल लिया। चलिए आगे देखिए। They both carried the pot back to their home. दोस्तों कैरी का मतलब होता है किसी चीज़ को ढोना, किसी चीज़ को ले जाना, और ये सेकंड फॉर्म है। दे बोथ, और बोथ का मतलब दोनों, दे बोथ मतलब वे दोनों। They both carried the pot back to their home मतलब उन दोनों ने, वो जो दोनों थे उन दोनों ने उस <clears throat> उस पॉट को, उस बर्तन को वो ढोकर अपने घर ले गए। On the ऑन द वे मतलब कि रास्ते पर, the man put his shovel in the pot. क्या मतलब ऑन द वे मतलब रास्ते में, the man put his shovel in the pot, वो जो आदमी था, और दोस्तों ये पुट की सेकंड फॉर्म है और पुट की सेकंड फॉर्म भी पुट ही होती है जिसका मतलब रखना। जो आदमी था पुट हिज शावल, उसने रख दी, हिज शावल मतलब अपने, अपने फावड़े को रख दिया, इन द पॉट मटके के अंदर। एट होम मतलब घर पर। They looked inside the pot, look मतलब देखना, they looked inside the pot मतलब उन्होंने मटके के अंदर देखा। टू देयर अमेजमेंट, दोस्तों अमेजमेंट का मतलब होता है आश्चर्य, और टू देयर अमेजमेंट मतलब ये उनके आश्चर्य था। There were now two shovels inside, क्या मतलब हुआ? There were now two shovels inside मतलब अब वहाँ, अ, उसके अंदर दो फावड़े थे। तो इस पूरी लाइन का क्या मतलब हुआ? To their amazement there were now two shovels inside मतलब ये उनके लिए बहुत अचंभे की बात थी, बहुत ज़्यादा आश्चर्यचकित होने की बात थी कि उसके अंदर अब दो फावड़े थे। द मैन सेड, जो आदमी था उसने कहा, ओह दिस मीन्स, दिस मीन्स मतलब इसका मतलब है, whatever you put in this magical pot will double by itself. क्या मतलब हुआ इस, इस लाइन का क्या अर्थ हुआ? वो जो आदमी था उसने क्या कहा कि दिस मीन्स, इसका ये मतलब है, इसका ये तात्पर्य है, या क्या कह सकते हैं इसका ये अर्थ है, whatever you put in this magical pot मतलब आप इस जादुई मटके में कुछ भी रखो, विल, uh, डबल बाय इटसेल्फ, वो अपने आप को डबल कर लेगा, मतलब उसका जोड़ा हो जाएगा, वो उसको अपने आप में डबल कर देगा। तो इस पूरी लाइन का क्या मतलब, वो जो आदमी था उसने क्या कहा कि, uh, इसका ये मतलब है कि आप इस पॉट में, आप इस मटके, इस जादुई मटके में कुछ भी रखें, कुछ भी डालें, वो डबल हो जाएगा। चलिए आगे देखिए, और इटसेल्फ मतलब अपने आप। So the man put some money in the pot and doubled it. क्या मतलब हुआ? So the man put some money in the pot, तो इसलिए, सो मतलब इसलिए, इसलिए the man put some money, वो जो आदमी था उसने कुछ पैसे रख दिए इन द पॉट मटके में, एंड डबल्ड इट, और उसको उसने डबल कर लिया। चलिए आगे देखिए, he put some more in it and it increased too. और दोस्तों इंक्रीज का मतलब होता है बढ़ना या फिर बढ़ाना, और ये सेकंड फॉर्म है, और टू का मतलब होता है भी। ही पुट सम मोर मतलब उसने कुछ और, अ, चीज़ों को रखा, ही पुट सम मोर मतलब उसने कुछ और, और रखा, इन इट उसके अंदर, एंड इट इंक्रीज टू, और उसने उसको भी बढ़ा दिया। चलिए आगे देखिए, इन सच अ वे, इस तरीके से या इस तरह, the couple now had a lot of money, ये जो कपल था, ये जो जोड़ा था, कह सकते हैं जो दंपत्ति था पति पत्नी का, now had a lot of money, अब उनके पास बहुत सारे पैसे थे। तो इस पूरी लाइन का क्या अर्थ हुआ? In such a way the couple now had a lot of money, मतलब इस तरह से ये जो दंपत्ति था अब इसके पास बहुत सारे पैसे थे। और दोस्तों ये जो वाक्य है, इस वाक्य में हैड का प्रयोग किया गया, और ये जो हमारा वाक्य है now had a lot of money, ये हमारा पास्ट का पॉजिटिव सेंटेंस है। जब आप पास्ट में कोई भी ऐसा वाक्य बनाना चाहते हैं जहां आप ये शो करते हैं कि पास्ट में किसी के पास कुछ था, तो वहाँ पर हैड का प्रयोग किया जाता है हेल्पिंग वर्ब के रूप में, और जो इस तरह का वाक्य है वो पॉजिटिव का वाक्य कहलाता है। तो इस लाइन का क्या मतलब हुआ? Now had a lot of money, अब उनके पास बहुत पैसा था।
वंस, एक बार, the greedy wife was taking out money from the pot. क्या अर्थ हुआ? और दोस्तों ये जो हमारा वाक्य है ये भी हमारा पास्ट कॉन्टिन्यूस का वाक्य है, जहाँ पर वॉज या वर के बाद वर्ब की फोर्थ फॉर्म का प्रयोग किया जाता है। और यहाँ जो सब्जेक्ट है वो सिंगुलर नाउन है, सिंगुलर नाउन के साथ वॉज का प्रयोग किया जाता है। तो इस लाइन का क्या अर्थ हुआ? वंस, एक बार, द ग्रीडी वाइफ, ग्रीडी मतलब लालची और ये एडजेक्टिव है। द ग्रीडी वाइफ मतलब जो प-, लालची पत्नी थी, वो taking out money from the pot, वो मटके से पैसे बाहर निकाल रही थी। तो इस पूरी लाइन का क्या मतलब हुआ कि एक बार, अ, जो लालची पत्नी थी वो मटके से पैसे बाहर निकाल रही थी। She slipped and fell inside, और स्लिप का मतलब होता है फिसल जाना और ये सेकंड फॉर्म है। शी स्लिप्ड मतलब वह फिसल गई, एंड फेल इनसाइड, और ये फॉल की सेकंड फॉर्म है, फॉल मतलब गिरना, एंड फेल इनसाइड वो अन-, अ, फेल इनसाइड मतलब अंदर गिर गई। तो इस पूरी लाइन का क्या मतलब हुआ? She slipped and fell inside मतलब वह फिसल गई और, और अंदर गिर गई। The man pulled her out but now there were two wives. क्या मतलब हुआ? अ, अब क्या मतलब हुआ इस लाइन का? The man pulled her out, और ये पुल का मतलब होता है, पुल आउट का मतलब किसी चीज़ को खींचकर बाहर निकालना, और ये सेकंड फॉर्म है। The man pulled her out, जो आदमी था उसने उसे खींचकर बाहर निकाला, बट लेकिन now there were two wives, लेकिन अब वहाँ, now there were two wives, अब लेकिन अब वहाँ पर दो पत्नियाँ थीं। चलिए दोस्तों अब इस कहानी का जो मॉरल है हम वो भी देख लेते हैं। इसका मॉरल क्या है? Greed is a great evil. Greed एक नाउन है जिसका मतलब होता है लालच। ग्रीड क्या है? Greed is a great evil, जो लालच है वो बहुत बड़ी बुराई है। तो दोस्तों ये आज की एक बहुत छोटी सी कहानी थी और बहुत ही अच्छे मॉरल के साथ, जैसा हमने इस कहानी के अंदर देखा। और जो इस कहानी का मॉरल है, अ, बहुत ही अच्छा मॉरल है। जो इस कहानी का जो मॉरल है, greed is a great evil, वाकई में जो लालच होता है वो सबसे बड़ी बुराई होती है। तो दोस्तों ये आज की एक छोटी सी कहानी थी और मैं उम्मीद करता हूँ कहानी आपको अच्छी लगी होगी। यदि मेरा पढ़ाने का तरीका भी आपको अच्छा लगा हो तो आपसे रिक्वेस्ट है वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। और दोस्तों आज की वीडियो में यदि आपने कोई नया वर्ड सीखा हो तो कमेंट के माध्यम से ज़रूर बताएं। सुनने के लिए thank you so much, have a nice day and bye.